क्या है वो सोल पीस प्राइज जो पी एम मोदी को मिला है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को दक्षन कोरिया की राजदानी सोल में प्रतिष्ठित सोल पीस प्राइज दिया गया है इसे एशिया का नोबल पुरस्कार भी कहा जाता है जो नूबल अवार्ड के बाद दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित पुरसकारों में माना जाता है इस प्राइच को 1990 में स्थापित किया गया था दरसल इस प्राइच की शुरुवात दक्षन कोरिया में इसमें दुनिया के 160 देशों ने हिस्सा लिया था ये पिछले कई दशकों के सबसे सफ़ल उलंपिक खेल के तौर पर माना गया था ये माना गया कि इस उलंपिक खेलों के जरिये दुनिया में सौहार्दृता और दोस्ती के नए अध्याय की शुरुवात हुई है इसी बात को आगे बढ़ाते हुए कोरियाई लोगों ने इस अवार्ड को शुरू किया ताकि ये संदेश जाए कि कोरिया दुनिया भर में शांती का अभिलाशी है और इसके लिए काम करता रहेगा साथ ही शांती के लिए बढ़िया काम करने वाली एक हस्ती को हर साल सौल पीस प्राइज भी दिया जाएगा इस प्राइज के लिए 1100 लोगों को किसी एक शक्स को नोमिनेट करने का अधिकार दिया जाता है इस ग्रूप में 300 कोरियाई लोग और 800 अंतराश्ट्रे लोग होते हैं इस अवार्ड के विजेता को एक प्रमान पत्र, एक प्लेट और समान के और पर दो लाफ डॉलर करीब 1.42 करोड रुपे दिया जाते हैं पहला सोल पीस प्राइड जो 1990 में इंटरनाशनल ओलंपिक कमेटी के ततकालीन अध्यक्ष जुआन अंतोनियो समारांच को दिया गया था इसके बाद इसे पाने वालों में बांगलादेश के मुहमद यूनूस, पाकिस्तान के अब्दुल सत्तार इलाही और यूएन के पूर्व महस्चिव घानना के कुफी अननान शामिल है इस साल मोदी को ये सोल फ्रीस प्राइज अंतराश्ट्रिय सहयो के छेतर में बेहतर काम, ग्लोबल एकोनॉमिक ग्रूप्त में उलेखनिये काम और भारत में यूमन डेवलपमेंट के छेतर में बेहतर काम के लिए दिया जा रहा है वो पहले भारतिये हैं इसके अलावा उन्हें पहला फिलिप्ट कोटलर प्रेसर एशियल अवार्ड भी दिया गया है इसके अलावा उन्हें सवदी अरब, फिलिस्तीन और अफगानिस्तान के सरवुच राष्ट्री समान दिया जा चुके हैं मोदी को टाइम के एशिया संस करण ने कवर पीज पर जगह दी थी, ये समान बहुत कम भारतिये नेताओं को मिला है इसके अलावा टाइम ने उन्हें दुनिया के सव प्रभावशाली लोगों में भी छांटा 2014 और 2016 में टाइम ने उन्हें पर संड आफ इयर चुना साथ ही टाइम पत्रिका ने उन्हें 2015, 2016 और 2018 हुमें दुनिया के नौवे सबसे ताकतवर हस्ती के रूप में चुना ब्लूंबर्ग ने भी 2015 में उन्हें दुनिया का तेरह वा असरदार शक्सियत माना 2015 में उनकी मुम की प्रतिमा लंदन के मैडम तो सादे म्यूजियम में लगाई गई वर्ष 2018 में मूदी को सहयोक्त राष्ट का सर्वोचे इनवायरमेंट पुरसकार चैंपियन ओफ अर्थ से नवाजा गया जो उन्हें इंटरनाशनल सोलर अलायंस के क्षेतर में काम के लिए दिया गया